है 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 चलो जी है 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 आजी गुड इवनिंग किश्ण 700 गुड इवनिंग चलो जी सब लोग आ गया है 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 हम वक हो गया था इशा गुड इवनिंग वक हो गया है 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 हम वक आप लोगों का मंवनिघ लोगों किश्चर बड़ किस आप एक हो फे किडिशयों वक लोगों क्यूप एए है है ли अट है बड़ência जुडично, क्यूशा है हम दोदें आपन किवसका है हएं शोब माजद करता है नंड़ाभान है दूख रख 001 पर ईनिफेशन कर रहा थे तो बच्चों के दोडर आँ जो जोडराइट यह थे मैं डिषम्ट्रफन कर लेता हूं ठीक रियल डिस्कांटिंग रिट और वो दिया है 10 पर्षेंट लिखना नहीं है बत सुनना है कोई सिंपल है और फैक्टर निकाला था 0.909.826 यह फर्स्ट यर का था यह सेकेंड यर का था और 0.751 यह था था थार्ड यर का अब सर इंफलेशन रेट अगर इंफलेशन रेट है पाच पर्षेंट तो मैंने आप से बोला था कि चलो नॉमिनल डिसकांटिंग रेट के हिसाब से बताओ क्या फैक्टर होगा ठीक है और मैंने क्या किया था मैंने कर दिया था इसी को डिवाइड बाइ 1.05 पावर 1 इसी को डिवाइड बाइ 1.05 पावर 2 और इसको किया था 1.05 पावर 3 तो बच्चो का ये कोश्चन था कि सर डिवाइड कर क्यों रहे हुआ जाके ये पसंद नहीं आ रहा तो तो दूसरा तरीका था और दूसरा तरीके में हमने क्या किया था रियल डिस्काउंटिंग रेट से नॉमिनल डिस्काउंटिंग रेट निकाला था कैसे निकाला था खुश्याद है 1.10 इन्टू 1.05 अब ध्यान से देखो मैं 0.909 डिवाइड बाइ 1.10 इन्टू 1.05 ही तो कर रहा हुँ अल्टिमेटली पावर वन तो अब सोच के बताओ ना या पॉइंट नाइन जिरो नहीं नहीं तो मैं इसको वन डिवाइड बाइड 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 वन पॉइंट वन पॉइंटू 1.05 लिखो तो अब ध्यान से देखो ऐसे अलग अलग भी तो कर सकता हूँ 1 से पहले 1.1 को डिवाइड कर दूँ और उसके बाद 1.05 को डिवाइड कर दूँ इस नहीं नहीं ती बस मैंने क्या किया इसी को उठाकर यहां डिवाइड कर रहा हूँ बस पहले वन को 1.10 से डिवाइड किया तो यह आ गया और फिर बाद में इसको 1.05 से डिवाइड कर दिया मेरे खाल से और ज़्यादा इस पे रिशर्च करने का सेंस नहीं वनता बहुत काफी बात समझ में आ रही कि यार हमको इसको ऐसे करते तो हम वन वन से डिवाइट करते कर से लिए ठीक है सर इसमें कोई दिक्कत नहीं हैं दूसरा जो बच्चों को डाउट़ आया था आज तक ऐसा कोउच्चन आया नहीं चलो मैं एक्जांपल के साथ डिसक्रय लेकिन हो सकता आपकी किसमत खराब रहें है फो लेकोंगे एग्जांपल मेरे साब्सक्राइब की application और ए हर ऐ का रियल कैश डॉट कि वान टू थ्री कि वोल्यूम कम है कि चलो जी मैं थोड़ा लाउडली बोलूंगा चल जाएगा रियल कैश्टो दिया है लिखना है आपको रियल कैश्ट प्लों पैस्ट इयर का है टैन थाउजंड सेकेंड यर का है ट्वल थाउजंड और थर्ड यर का है एट थाउजंड रियल कैश्ट प्लों और मैं आपको दे रहा हूं रियल डिसकाउंटीं रेट सर रियल डिसकाउंटिंग रेट 10% 10% पर है नो या प्रेजन्ट वेल्य औप कैश्ट रोन इंकाल सकते हैं अराम से रियल से रियल को डिसकाउंटिंग करना है पर अब मैं आपको दे रहा हूं इंफ्लेशन रेट पर फिर्ट येर का 9 पर्षन सेकेंड येर का 10 पर्षन और थर्ड येर का मान लो कितना लिखूं आठ पर्षन कैलकुलेट पी वी सी आई प्रेजन्ट वैल्य ओप कैश्ट पहला रियल कैश्ट लोग को रियल डिसकाउंटिंग रेट से डिसकाउंटिंग करोगे और दूसरा नॉमिनल कैश्ट लोग को नॉमिनल डिसकाउंटिंग रेट से डिसकाउंटिंग करोगे मैं भी दो देखूं कैसे निकाल साथ और दोनों का आंसर एक जैसा आना चाहिए तो दूसरा वच्चों का यह डाउट था अगर सब्रेट अलग अलग हो तो फिर हम कैसे करेंगे नॉमिनल से तो यह लोग आप करके बताओं कैसे कर रहें मैं भी देख पहला वाला चलो मैं आपके लिए कर देता हूं टेख लिए कर रहे विए अगू करेंगें अचे कर से लीविए कर देख रविए Sakundi एक फैक्टर से करना है क्या इसमें मज़ा नहीं आ रहा तो मैं फैक्टर से करवा देता पी वी सी आई रस एजर इन्टू पॉइंट नाइन जिरो नाइन प्लस पाराजार इन्टू पॉइंट एट टू सिक्स प्लस आठ हजार इन्टू 0.751 एक अंसर इजर से इन्टू 0.909 अपलस बाराह जार इन्टू 0.826 अपलस और आठ हजार इन्टू 0.751 अपलस दू यह आरा है 25010 अब nominal cash flow को nominal discounting rate लेकर करना है पता नहीं कैसे होगा nominal factor nominal discounting rate का जो factor है ना वो लेकर करना answer उसमें भी 25010 आना चाहिए सबसे पहले जो real cash flow उसको nominal में convert कर लीश हाँ वैजनती सही answer है 25010 डिवाइड वाले से कर रहे है तो 25019 चल जाएगा कोई दिखर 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 अब मैं आप से क्या पूछ रहा हूं यह वाला काम तो चलो यार मैंने बता ही दिया दूसरा वाला काम कर नॉमिनल cash flows and nominal discounting rate सबसे पहले nominal cash flows पर्स्ट यह सेकंड यह थर्ड यह 10,000 into 1.09 10,900 ठीक तनिश्क सेकंड यह कैसे ने कलोगी 12,000 into 1.09 into 1.10 तो एक answer है 14388 मैं आपका देखतर लिख रहा हूं 14388 और थर्ड यह 8,000 into 1.09 into 1.10 into 1.08 तो यह आगे 10359 सेकंड यह का 14388 सही है इशा 103 यह भी सही है सबेंदू आपका भी सही है सवाल यह नहीं है सवाल यह NPV निकालना हो रहा है NPV इतना ही आना चाहिए 25010 और एं था रहा हुआ थ्याय नहीं आज subtle यू यह in आए बाप ते पहला है हम क्या किया जाए फैक्टर निकाल लिया जाए कुछ कनेक्शन इस्यू है मुझे ऐसा लग रहा है बच्चों के आंसर आ चुके हैं कि पाश्टियर का फैक्टों कैसे निकाल रहे हूं सर 0.909 तो है इसको डिवाइट किससे करना था हमको 1.09 0.909 divided by 1.09 तो फैस्ट इयर का फैक्टर रह जाएगा ऐसे सेकंड इयर का फैक्टर लोगे तो 0.826 डिवाइट किससे होगा 1.09 1.09 एक तो यह रहेगा और एक तो रहेगा 1.10 याद रखना यह पावर 2 नहीं करना क्योंकि दोनों साल का 9 परशंट नहीं एक साल का 9 परशंट और एक साल का 10 परशंट है और थर्ड येर का फैक्टर कैसे निकालोगे 0.751 divided by 1.09 divided by 1.10 और लास्ट वाला कितना जाएगा है 1.08 हाँ बिलकुल सहीं 0.909 divided by 1.09 तो फर्स्ट येर का फैक्टर आ गया 0.83 पोस्ट 0.68 0.689 और ये वाला 0.580 और अब तो निकल जाएगा पी वी सी आई 10.900 इन 2.834 प्लस 14388 इन 2.689 प्लस 10359 इन 2.580 और अंसर आ जाएगा पका 25010 नोट कर लीजिए तर भी इसको आप पूछान नहीं है तो आपका जो डाउट था वह उतना जदा टेंशन वाला नहीं था अगर इसको आप नहीं भी करते इस इग्जामपल को तो कोई दिक्कत नहीं है पर किसी बच्चे ने पूछ लिया था सब रेट अलग अलग है तो कैसे सौल होगा नॉमिनल कैश पर नॉमिनल डिसकाउंटिंग रेट कि एक बार हो गया हो तो कंफर्म किए चीए तो हम लोग आए बड़े क्लास में कि को अर्थ करें हुआ करें हुआ है कर दो कर दो मैं कि या है अचल रहे हैं लोगा आगे है और महा पस आ रहे क्शन के था आज यह कोश्चन बनाना है हम लोगों को यह हमारे study mat का ही कोश्चन है illustration में डला हुआ है study mat यह कोश्चन बनाएंगे question number 47 प्रियार हो determine NPV NPV निकालना है आपको NPV of the project with the following information initial outlay of the project मतलब पैसा हमारा आज लग रहा है चालिस जार revenue दिया हुआ हर साल कहां without inflation बोलो real की nominal real पॉस्ट भी दे रखा excluding depreciation without inflation यह भी कौन सा है लाइफ कितना है चार साल टेक्स का रेट दिया है पचास पर्शन तो डेप्रिशिशन जरूरी है निकालना और डेप्रिशिशन का कोई रेट नहीं दिया है तो डेप्रिशिशन का रेट नहीं दिया तो सिधा फॉर्मला लगाएंगे चालिस हजार डिवाइड बाइड बाइड चार अर्साल का डेप्रिशिशन है दस और कॉश्ट ऑफ कापिटल दे दिया है और साब साब लिखा इंक्लूडिंग इंफ्लेशन प्रीमियम औफ 10% इट मींस बताव यह डिस्काउंटिं रेट कौन सा है एंड या ठीक है अब सवाल यह है हमें क्या निकलना एंड बस इतना ही बड़ा कोश्ट अच्छी कोश्ट कैसे बनाएं एक तरीका एक तरीका यह है कि इसली का सन्ना आंसे कि सब में इनुफैशन जोड़ देक इतना परशन SCP तो हम कैश लोको कनवट किसमे कर दें गे हौई यह कौन सा कैश्व लो है रियल इसको कनवर्ट किसमें कर देंगे नॉमिनल में और यह तो नॉमिनल डिट दिया है दूसरा तरीका ज्यादा सिंपल लग रहा है दूसर तरीके में क्या करोगे अधियर यह जो एंडिया रहे ना इसको रियल डिस्काउंटिंग बना लेते हैं और यह तो रियल है चलो तो हम रियल रियल से काम कर रहा है काम खताब है इस कैलकुलेशन ओव और ती कैस्पर आप्र टेक्स और ये वाला कौन सा ले रहा हूं है रियल कैश प्लोस और सबसे पहले क्या लेना है भाई रेवेन्यू कितना रुप्य है 30,000 माइनस क्या करोगे कोश्ट कितना 10,000 रेवेन्यू है 30,000 और कोश्ट है 10,000 कैसे पता लगा कि डेप्रिशिशन कैल्कुलेट करना है यहां कहीं तो नहीं लिया एक बात अच्छे से समझदो इशा अगर टेक्स का रेट दिया है तो आपको डेप्रिशिशन कैल्कुलेट करना पड़ेगा अगर डेप्रिशिशन का रेट दिया तो बहुत अच्छी बात है और नहीं दिया है तो आपको SLM मेथट से काम करना पड़ेगा तो बताओ यहां क्या आ गया सी एफ बी टी कैश फ्लो विपोर टेक्स कितना आया है कि 20,000 माइनस क्या करोगे कि डेप्रिशिशन कि डेप्रिशिशन कैसे निकाल रहा हूं 40,000 डिवाइड बैच चार तो दसजार तो यहां जो आएगा वो कितना आएगा 80,000 तो यह क्या गया पी बी टी क्या करोगे टेक्स और टेक्स का रेट कितना है 50% नहीं 15,000 तो यहां क्या कर सकते हम 10,000 15,000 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 यह जो कैश लो निकला यह रियल है कि नोमीनल रिया टीशकाउंटिंग रेट तो नॉमीनल दिया है इसको किसमे कर्वट करना पड़ेगा रिया हाँ डिवाइट करेंगे तो अब हमको निकालना है रियल डिसकाउंटिंग रेट नॉमिनल से रियल निकालना टेक्स सेविंग और डेप्रिशिशन हाँ किसी और मेथड से भी निकाल सकते हैं और टेक्स कर लेते हैं और टेक्स से कर सकते हैं हाँ फैक्टर डिवाइड वाइट तो रियल डिसकाउंटिंग रेट निकल जाएगा कि इतना है 1.12 और इंफ्लेशन रेट कितना है 1.10 माइनस 1 इंटू 100 कर लिज तो यहाँ जाएगा 1.818 पर्षेंटेस किशन थोड़ा सा हमको ज्यादा लेना पड़ेगा 1.818 लेना पड़ेगा 1.8 में हमारा अंसर एक्क्यूरेट नहीं आएगा थोड़ा सा पॉइंट हाँ वन पॉइंट चल जाएगा शिश वन पॉइंट टू चलेगा कि अग कि एन पीवी हर साल कितना और कितने साल का प्रोजेक्ट है टोटल चार साल का प्रोजेक्ट है पीवी एफ यूज कर रहूं है हर साल आ रहा है कितना पंधरा हजार इंटू प्रेजेंट वैल्यू एनुटी फैक्टर वन पॉइंट एट तू परसेंट कितने साल का चार सा और माइनस कॉष्ट प्रोजेक्ट कितना है चालिस है हुआ कि वे अवर्ण प्रेक्ट वोगेट 3.297 वन पंट एट तू के सबसे ले रहा हूं है 3.297 और माइनस क्या करोगे अच्छा एंपे वी कितना आगा 9455 अच्छा 1-7-5-5-0 मैंने कहीं गलती किया हूं क्या एंपे वी चाहिए एंपे वी 17366 एक बार एंपे वी बता दीगा 15000 इंटो 3.297 मैंनस मस्से कहां गलती होड़े है 1 डिवाइद बाइ 1.0182 एक दो तीन चाहिए अच्छा फैक्टर गलती खा फैक्टर गलती खा फैक्टर गलती अउ़ा? झालती एक्टर गलते है क्ट आपके धो is एक्टर गलती है एब लाएं तो इसलिए यह गाए है कि अब तरह वान सेवन थ्री शिक्स सुंदू ये भी सही है कोई इश्व नहीं है तेमा अब तो ठीक हमने बास सुनों ध्यान से अगर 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 मुझे नॉमिनल के हिसाब से करना होता है नॉमिनल के हिसाब तो अगर हर साल कैश्ट लो को 10% से बढ़ाना होता लिए तो क्या 15,000 को ही मैं 10% 10% 10% 10% 10% से बढ़ा दूं तो काम चल जाएगा 15,000 को अगर मैं 10% 10% 10% 10% से बढ़ा दूं और डिसकाउंटिंग कर दूं 12% तो क्या जो NPV आएगा वो सही होगा कि गलत होगा या फिर मुझे इनको 10-10% से बढ़ाना है बस सो समझ के जवाब देना लिकाए 10% का इंफलेशन है यह 10% का इंफलेशन है तो 10% का इंफलेशन है इसका मतलब इसमें 10-10% का इंफलेशन है अगर मैं 15,000 को 10-10% से बढ़ा रहा हूं इसका मतलब आपने इंफलेशन किसमें कंसीडर कर लिया डेप्रेशिशन यह टेक्स इंफलेशन आपको जो बोलना बोल सकते हों बिलुकुल सहीं बोल रहा है सिर्फ किसमें बढ़ाना चाहिए रेवेन्यू और पॉस्ट में बढ़ाना चाहिए हां बिलुकुल सहीं बोल रहा हूं मुझे क्या इस पर मैं 10% से बढ़ा दूं तो काम चलेगा नहीं अगर इसको मैं 10% से बढ़ाता हूं तो डेप्रेशिशन भी बढ़ जाएगा जो की गलत है इसको अगलत है इसको 10% से बढ़ाया है जो की गलत है यह 10% से बढ़ना चाहिए अगर इसको बढ़ाते तो डेप्रेशिशन पर इफैक्ट आ जाता है इंफलेशन का खेर हमें तो अल्टरनेटीव आंसर करना था हमने कर लिया बात करते हैं आजा पूश्चन नमबर फोटी एट पूश्चन नमबर फोटी एट आजी विल्कुल सहीं बोल रहा है शुवांस एक्जाम में कैसे करना एक्जाम में वैसे ही करना जैसे मैं करवा रहा हूं पूश्चन मतलों आप ऐसी करोगे और यह आप ही ने मुझे बताया था कि इसको आप बारा परशंट को आप कर दीजिए रियल में तो यह अल्टरनेटिव टू हमारा यह वाला अल्टरनेटिव सहीं हमें जरूरत नहीं दूसरे अल्टरनेटिव के रहेंगे हम इसको कभी भी बढ़ाएंगे रेवेन्य और कॉस्ट को ही बढ़ाएंगे क्योंकि बाती सारे कोश्चन में उन्होंने वैसे ही किया है मैं एक्जाम पर कोश्चन पर आ रहा हूं कोश्चन नमबर 48 क्या लगता है देखकर कोश्चन नमबर अच्छा ऐसी बात है क्या कोश्चन पूछ रहा हूं आंसर देना कोश्चन पूछ रहा हूं मुझे आंसर देना अगर में अब अब ध्यान से समझना अभी मेरा एंप वी कितना आया हूं 17360 ठीक है सर अगर मैं इसको नॉमिनल कैश्वा एप्रोच से करूंगा नॉमिनल से करता है तो भी क्या आंसर 17360 आपता हुआ तो सब्सक्राइब करता हुए अधर मैं कहता हूं और मेरी बात समझना अगर मैं इसको नॉमिनल कैश्वा टेक्निक से करता तो भी क्या आंसर मेरा 17360 ही आता हुआ अंसर है अच्छा फिर से में फिर से बुन वा तो फिर कोश्चन यह है कि अभी रियल कैश्वा और डिस्कांटीं रिट से काम किया अगर हम रियल से नहीं करते हम इसको बढ़ाते कितने परषंट से 10-10% से कितने साल तक 4 साल तक और फिर डिसकाउंटिंग किस से करते 12 परशन से करते तो भी आंसर क्या 17360 ही आता यह अलग आता आंसर सेम नहीं आता घर जाके करना आंसर अलग आएगा क्योंकि एक चीज है वो है आप कैसी बात करें और मेरा कोश्चन बड़ा सिंपल सा है यार मेरा कोश्चन यह है कि यार इसको हम 10 परशन से बढ़ा रहे हैं और इसको भी 10 परशन से बढ़ा रहे है इसमें तो कोई चैन्ज ऐसे भी नहीं होना वैसे भी नहीं होना तो मेरा से कैश्फ लो अंतर आता डिस्काउंटिंग किसे गरता में बारा पर्शन से गरता तो कि आंसर से माता अंसर से नहीं आता आहीं नहीं सकता आंसर से म कब आएगा जब इस 15000 पर दस परशन बढ़ाएं और आप कह रहें कि सब्सक्राइब का आगा उतार ही था उस भाई साब इसको बढ़ा दिया हमने जैसा कि हम ऐसे गरेंगे हम ज़्यादा नहीं जा रहें इसकोंसर वह आंसर सेम तब ही आसकता अगर आंसर से मैंने बताया था तो मैंने गालता डेप्रिशिशन को इग्नौर कर के बात किया था मैंने अगर कैशलो बढ़ता है तब आंसर से माएक ठीक है अभी बहुत ज़्यादा कॉंसर्ट में नहीं जा रहा हूं मैं इस कोश्चन को देखकर बताओ क्या ये कोश्चन आप से हो सकता है कोश्चन अबर 48 ये भी हमारे स्टडी मैट का कितना रुपिया लग रहा प्रोजेक्ट में 8 लाक लाइप कितनी है चार साल सेल्विज वेल्यू नहीं दिया है डेप्ट रिशिशन कितना दिया है दो लाक रेवेन्य और कॉश्ट दिया है एक्स्कूडिंग डेप्रिशिशन इग्नोरिंग इन्फलेशन मतलब ये जो दिया है वो कौँसा इन्फलेशन प्रीमियम बोलो ये कौन सा रेट दिया हुआ है रियल की नॉमिनल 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 ही तो चाहिए था मज़को और एन्पीवी निकालना है और रेवेन्यू में इन्फलेशन दे रखा चार साल का कॉश्ट में हो जाएगा हो जाएगा ये तो सर इसको क्या दे दीजिए होंवक आज ये भी होंवक कि इस तो हमारा इंफलेशन अत्मा हुआ अगर इन्फलेशन का रेट कोशन यह है कि सब रेवेन्यू का इन्फलेशन अलग दिया है पॉस्ट का इन्फलेशन अलग दिया है माटेरियल का इन्फलेशन अलग दिया अगर अलग अलग वैरीबल है और सबका इन्फलेशन अलग अलग है तो जो भी रेट है अगर यहां नहीं भी लिखा रहता तो मैं इसको नॉमिनल डिसकाउंटिंग रेट मानता ठीक है जी चलो जी खतम आगे बढ़े हम लोग और अब बात कर रहे हैं हम लोग नया टॉपिक कि बाकी डाउट्स कि पॉइंट नम्बर थार्ड थार्ड पहला क्या किया था हम लोग ने बेसिक्स दूसरा क्या किया हमने इंफ्लेशन तीसरा थार्ड रिस्क अनलिसिस इन कापिटल बश्टे मेरे सासत लिखो गया है रिस्क अनलिसिस इन कापिटल बश्टे तीसरा इसके बाद फोर्ट क्या पढ़ना पढ़ेगा हमको रिप्लेस्मेंट डिसीजन और फिर्ट में एग्जिस्टेट प्रजेंट वेली और खत्म कापिटल बश्टिंग बस इतना ही बड़ा है तो तीसरा अभी पढ़ना है फिर फोर और फाइप बचेगा और कुछ लिए और इसमें फर्ष्ट हुंको पढ़ना है रिस्क अनलिसिस इन कापिटल बश्टिंग में कर दो कर दो कर इसमें पूरा स्टेट्स आना है सेकंड कर दो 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 और थर्ड अधर टेक्निक्स Risk Analysis में ये चीज़े पढ़ना हाला कि मैं इसके अंदर नहीं बताए कि इसके अंदर क्या है इसको Probabilistic Approach भी बोलते हैं इसके अंदर हम पढ़ेंगे Standard Aviation इसके अंदर पढ़ेंगे Coefficient of Variation Conventional Technics में क्या-क्या है इसके अंदर पढ़ेंगे RADR इसके अंदर पढ़ेंगे Certainity Equivalent Approach और Other Technics में क्या-क्या है Sensitivity Analysis, Simulation, Scenario Analysis, Decidently ये सब कुछ आएगा इसके अंदर ये बहुत बड़ा Topic है लगेगा दो-तीन-चार Classes लगेगी सबते पहले लिखना है Statistical Technics 1st Decision Tree आएगा Decision Tree अभी बस अंदर की बाते नहीं लिखना सिर्फ तीन टैक्निक्स पढ़ना है उसमें फर्स्ट वाली हम पढ़ लाएगा कर असे पर्सेड़ कार सब्स्क्रीट in this technic we calculate standard deviation and co-efficient of variation to find out risk falling falling steps are applied स्टेप नूम्बर वान कैलकुलेट एक्सपेक्टेड एंपेव इसको हम एक्स बार बोलते और पॉर्मुला रहेगा समेशन ओफ पी एक्स पॉर्मुला एक आम के नहीं है समेशन ओफ पी एक्स स्टेप नूमबर टू कैलकुलेट इस्टेंडर्ड एविएशन ऐसा कुछ फॉर्मुला था पी समेशन ओफ एक्स मैनस एक्स बार अच्छा स्क्वाइर भी आता है क्या स्क्वाइर इंटू पी स्टेप नूमबर टू कैलकुलेट अफिशयंट आ वरीशन cv और cv का formula is standard deviation by x-bar और high cv means high risk कि यह सब्द पहले सुने हुए है पहले पढ़े हुए है हाजी जवाब दो सबसे पहले क्याहिए सब्द पहले सुने हुए है आप लोगोने कि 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 इस्टेंडर्ड EO dazu अखा कुau passa और बेसिक शूर अशर है यस 241 को अए कि सभी लोग ने सदो हुआ है तो अब न में काम कर रहा हूं अब चलो हो जाए सुनो इंपोर्टन्ट है अब काम आने मला है हाँ जी हमें सही है आशे सुना-सुना-सुना-सुना नहीं प्रभात कर रहे हैं फ्रुड़ा बहुत याद है सर अरुटी अधाद हो गई एक्जामपल लिखो गई जाला इस अपना ध्यान से अब कॉंसेट है ध्यान से सुनोगा मेरी पार हाँ बिल्कुल सही मैं नहीं पढ़ाया था बेट सिक्स में मैं जानता था कि यहां जिरुत पढ़ने वाली है अब अब सुनोगा ध्यान से अब यहार हम लोगों नहीं क्या कि हमको कोई प्रोजेक्ट आप बोर्ड नोट्स के लिए आज डाल दूंगा अपलोट कर दूंगा और दूसरा जो इस्यू आ रहा है वह आ रहा एक फॉर्मुला था कौन सा एक्विवेलेंट एनवल एन पीवी का फॉर्मुला कैसे बना उसक किते जाना एक्जामपल बुम नॉर्मल और रसेशन और उसकी प्रोबाइबिटी और प्रोबाइबिटी कुछ लोगों को लग रहा पॉइंट सेवन और पॉइंट तू और पॉइंट तो यार एकोनोमी बुम होगी ऐसा उनुमान है कि आने वाले दिनों में आने वाले दिनों में एकोनोमी बुम होगी तो बुम होगी तो हमने उसे सबसे एन पीवी निकल ना कियर हम कितना कमाएंगे अगर एकोनोमी अच्छी रहेंगी तो हम भी ज्यादा कमाएंगे तो हमन नॉर्मल में नॉर्मल में यार 100 आएगा और अगर रा तो हम ज़्यादा नहीं कमाएंगे हम कमाएंगे अलग अलग सिनारियों के इसाब से NPV निकाला इस सिनारियों में 400 लाख NPV है इस सिनारियों में 20 लाख रुपए NPV है और मैं आपसे बोल रहा हूं कि बताओ NPV on an average कितना और निकल सकता है 400 भी आ सकता है 200 भी आ सकता है और दूसरा वो निकाल लोगया प्रॉभायविलिशा मल्टीप्लाई करके यह समझाए और दूसरा मैं आप से पूछ रहा हूँ क्या डेविएशन हो सकता है पहले तुम्हें स्पूछता हूं variance in NPV और तीसरा पोछ रहा हूं standard deviation in NPV expected NPV का answer आ गया है 302 चार सो इन्टु पॉइंट सेवन सो इन्टु पॉइंट तू और बीस इन्टु पॉइंट वन 302 सही है सही है अब इस question को बनाया कैसे लिए प्रॉपर presentation से करें और presentation का मतलब table बना के भी कर सकते एक line में भी कर सकते और मैं table बना कर ही कर वाऊंगा क्योंकि आगे एक तो लो टेबल बना के करेंगे एक दिखो के calculation of एक्सपेक्टेड एन पीवी एंट इस्टेंड डेविएशन को एपीशेंट आप वैरी इस्टेंड डेविश इस्टेंड डेविश हां सजा सजा के करना ज़रूरी है यार नंबर उसी पर मिलने वाले निशीता ठीक है सर तो पहला कॉलम जो आएगा वो क्या आएगा प्रॉबाइबिटी और दूसरा जो आएगा उसको क्या लिखेंगे एक्स अच्छा और फिर क्या लिखेंगे हम यह पी एक्स और फिर क्या लिखेंगे इस माइनस इसबाः और लाश्ट कॉलन में क्या लिखो कि माइनस एक्स बार सक्वाइरट अब प्रॉब्याबिविटी कर ने था सुनसर्टि लॉब कितना है पॉइंट वन और कितना है 400 और 100 और 20 280 20 और 2 तो बुलो कितना आ गए है कि इस वी को क्या वोलते एक्स बार और यह आया आपका एक्सपेक्टेड एंड पर कि अग्वाइब कि अग्वाइब कि अभी क्या करना एक्स माइनस एक्स बार कि अग्वाइब कि अग्वाइब कि वेरेंस आगया वान टू डबल नाइन थी टू निशिता पक्का पुछ लेट तो कैसे करोगे दो ससी माइनस तीन सो दो अच्छा दो ससी मैनस तीन सो दो कि चार सो मैनस तीन सो दो कि अच्छी आगया वन फिप्टी में देख लेता हूं चार सो मैनस तीन सो दो कि अच्छी नाइटीएड मैनस तू दू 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 और मैनस तू एटी तू कि अच्छार सो मायनस अब आच्छी क्या करते मानों में ने तो ढूंधी एट एट ये भूल जाथा एट ये सको समझत मैं इस एट इंटि उप इंटी एक्कुल टू इन तू पयइंटू पॉइंट Carson पसर या आ गाह सिक्स पॉं से उट्स रड़ न टू 2.80 तो यह आगे 8160.80 और 282 इंटो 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 पॉइंटो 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 7952.40 टोटल करते हैं टोटल आ गया है 22836 अच्छे वे जंते सही है 22836 अंकुष आपका भी शही है इसको क्या बोला जाता है इसको बोला जाता है वेरियंस और हमें निकालना है टेनर डेविशन स्क्वार रूट किसका करेंगे हैं 22836 वेरियंस का स्क्वार रूट कर दोगे तो डेविशन आजाएक इससर 22936 आ रहा है एक बार आप चेक कर लिश्रीगा कितना आ रहा है फाइनल अंसर वन 151.151 कर लो कोई फर्क नहीं पाद 151 151.12 सहीं अंसर है 151 भी कर लोगे तो कोई रिखे हम ये लोग हम ये सारी चीज कर क्यों हो रहा है सबसे बड़ी बात है अभी मैं सिर्फ कैलकुलेशन सिखा रहा हूं एक टेबल यूज करूँगा मैं नॉर्मल डिस्रीशन टेबल अभी समझाया नहीं उसका कॉंसेट और अभी सिर्फ कैलकुलेशन समझाने की कोशिश कर लो अगर कोई बोलेगा किया ओन इन पीवी कितना आएगा 302 पर क्या यह एंपीवी पक्का आएगा कि डेवीट हो सकता है डेवीट हो सकता है मतलब 151 ज्यादा भी आ सकता 151 कम भी आ सकता कि ठीक है हो गया है सब लोगों का आगे चले अगर कि अगर कि हां तो मुझे उम्मीद है कि सब लोगों का हो गया हो अगर क्या एक कोश्चन बना रहा है आच की ग्लास एक कोश्चन बना रहे हम लोग और जिन देख लेगे और जिन रहें पास बुक्स है कोश्चन नव्बर 13 यह कोश्चन आपके स्ट्रिमेट का ही कोश्चन कि एक है कॉंसेप्ट अभी कैलकुलेशन एक बार हो जाए तो फिर कॉंसेप्ट समझेगे कि यह क्या है अथिरी पड़ क्यों हो रहे क्यों डेविएशन निकाला क्यों एक्सपेक्टेड एन पीवी निकाला चलो ही स्टार्ट करें कोश्चन लिखा है शीवम लिमिटेट आज का टार्गेट है कि यह कोश्चन हमको बनाना ही बनाना है किसी भी हालत तो लिकाए सीवम लिमिटेड इस कंसिडरिंग तू में उशली एक्सिलिश्यू प्रोजेक्ट ए और बी प्रोजेक्ट ए में कितना पैसा लग रहा है 36,000 और प्रोजेक्ट बी में कितना लग रहा है 30,000 सबसे पहले हमको क्या निकालना है हमें निकालना एक्सपेक्टेड एक्सपेक्टेड एंपीवी वो तो ऐसे निकल जाएगा कैल्कुलेटर में दूसरे नंबर पर क्या निकालना है कंप्यूट दा रिस्क अटेश्ट वीच प्रोजेक्ट इस इस्टेंडर्ड डेविएशन फिर क्या निकालना है प्रोफिटिबिलिट इंडेक्स प्याई क्या होता था प्याई और पूछ रहा हैं कि बताईए कौन सा प्रोजेक्ट एक्सेप्ट करें वह बाद में समझेंगे हाँ ची तो मैं आपसे क्या कह रहा हूं विल्कुल कैपिटल बजिटिंग में डरने की ज़रूत नहीं है सर सेम कोश्चन सी एंटर के एफम में था तो आपका एंटर का एफम तो कॉपी पेस्ट किया है और मुझे तो करवा नहीं पड़ेगा हाँ थोड़ा सा एडवांस है पुराने सिलिवस कोशन बनाना है हम लोगों को इकजाम का कोशन है आपके स्टेडी मैट कोशन है कैसे बनाएं पेबल बनाकर करें कि डायक्ट करें तो अब प्रॉपर प्रजेंटेशन से करेंगे चलो करते कोशन तो लिखो के मेरे साथ साथ लुए इक्सपेक्टन एन पीवी एन इस्टेंडर देशन हम एक लाइन में नहीं कर रहे हम प्रॉपर प्रॉपर प्रेजन्टेशन से करेंगे सिंपल है यस का टेबल बनाकर ही करेंगे सिंपल बहुत आपको करेंगे जो आपके इसे त्टेडी में वो सारी चीज़े हो कि और हुगा इतना दूंगा आप ठाक जाओगा अपना तरह दो उसक्त है तो इसी में एक्स इसी में दोनों प्रॉजेक्ट कर लेते हैं चल जाएगा ना या या यह अधिक्श कर लेत हो जाएगा एक एका कर लेता कोई दिकत नहीं सबसे पहला मैं किसकी बात कर रहा हूं प्रोजेक्ट है जाकोशेच उच्छे किए नहीं कर लेता हूं है यहां बना लेता हूं टेंशन करता हूं पहला जो गॉलम रहेगा वह रहेगा प्रोगाबिटिटी मुझे को सात में गरवा रहा हूं कि अचलता है पहला कॉलन रहेगा प्रॉबैयाबिटी, प्रॉबैयाबिटी इतना है, प्वॉइंट टूरी, टूरी प्वॉइंटू, प्री पॉइंट, टूरी इतना है, अच्छा एक बार रटाओ, जीरो लेकर करें, की जीरो घंटा करें, मतलब पूरा 15,000 लिखो या फिर 0 हटा कर काम कर ले तब पूरा लिखो ना क्या दिक्कत 15 था हुझे 12, 6 और 3 12,000, 6,000 और 3,000 तो P X कर लेते हैं निशिता पूरा ठीक है मैं पूरा ही लिख रहा हूँ अब 0,0 आप से मालना है ठीक 15,000 into 0.2 3,000 12,000 into 0.3 37,000 6,000 into 0.3 1800 और 600 टूटल करो है तो यह जाएगा X बार नौजर मतलब एक्सपेक्टेड एन पीवी तो निकल गया नौजर अभी क्या करना है हमको X माइनस X बार 15,000 minus 9,000 तो यहां कितना आ गया 6,000 12,000 equal to तो यहां आ गया 3,000 6,000 equal to तो यहां गया माइनस 3,000 और 3,000 equal to माइनस 6,000 मैंने पहले ही बूला था 0,0 आप समालना आप X minus X Y square into probability अब 0,0 ज़्यादा आएगे तो आप लोग देखोगे हाँ इशा बिल्कुल सही है 9,000 नपीवी है अभी हम निकालने जा रहे है देवीश So, 6,000 into equal to into 0.2 क्यतना रहे है 72 lakhs 72 lakhs 27 lakh 27 lakh or 72 lakh 1 करोब 95 तो अगर हम टूटल जूड़ें तो वन करोड नाइन्टी एट लैक्स इसको क्या बोलते हैं हम लोग वेरियन्स ठीक है अमित वन करोड नाइन्टी एट लैक्स आई है रेवीशन भी निकाल कर काम खतम करें आप आप ऐसी उसका भी कर लेते हैं इसका मैं यहां बना रहा हूं आप चाहो तो इसको आगे भी कर सकते हूं टेबल में अलग से टीबल भी बना सकते हूं कोई दिख कर देख देख ना प्रोब्याबिटी अलग-अलग है 1441 इसको भी एक सी ले लोगे है एक्स अच्छा इसको वाय ले लेते हैं वाय ले लेते हैं पंदरा अजार बारा अजार अच्छे हजार और तीन हजार तो यहां के आएगा पी वाई 1,500 4,800 2,400 और थ्यांडुट ? 9,000 9,000 so, expected NPV भी निकल गे ? 9,000 9,000 9,000 कि अगुजिए भी अगुजिए विए अगुजिए अग व क्या करना है हमको अब करना वाई माइनस वाई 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 y-y पर 15,000-15,000-9,000 6,000 3,000 minus 3,000 और minus 6,000 रशांत का अंसर आचुक है 3795, हाँ जी हम पहुच रहे हुआ और अब क्या हो जाएगा हमारा y minus y into probability कितना कितना हो रहा है 30 36,000 36,000 36,000 36,000 36,000 total 1 crore 44,000 standard deviation of y is equal to 1 crore 44,000 तो इहां कितना किया 37 3795 3795 अब देखो, दिक्कत, सुनना ध्यान से 30 30 अब देखो, दिक्कत कि अब भर 6000 60,000 अगर में सुनोगे तीन जिरो हटा देता हूं तो आंसर कितना आएगा 198 है यह नहीं कितना ही आएगा और इसका क्या करोगे इसको है नूट सवाल सुनो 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 अगर में तीन जिरो हटाके काम करता हूं तो यह कितना आएगा नाइनटीन पे पॉइंट एट आएगा कि वन नाइन एट आएगा और इसको अगर में स्कुर्ण रूट करता हूं नाइनटीन पॉइंट एट आएगा तीन जिरो हटा देता हूं तो हाँ एज भी रॉंग आएगा बिल्कुल सही अंसर अलग आ रहा है जिरो नहीं हटाना है बिल्कुल हाँ जिरो हटाके भी काम हो सकता है नाइनटीन पॉइंट एट आएगा अगर हम निशीता उसका स्कुर्ण रूट करेंगे तो क्या आंसर यहीं आएगा कि कुछ और आएगा कुछ और आएगा रॉंग आंसर आएगा इसलिए मैं आपसे बोल रहा हूं जीरो हटाना है कि नहीं हटाना वो कल डिसाइट करेंग तो पहला काम हो गया पहला काम आपने दोनों प्रोजेक्ट का ए और बी का क्या-क्या निकाल लिया एक्सपेक्टर एंपीवी कितना कितना आया एक्सपेक्टर एंपीवी कि नौहजार और नौहजार अजी सुनोगे सुनोगे इस मैंटर पर मैं बात करूंगा अभी इस कोश्चन को खतम करना जितना हमारे पास टाइम है सुनोगे दियांस कल इसी मैंटर पे बात होने वाली प्रोजेक्ट एका एंपीवी आया 9000 और प्रोजेक्ट बीका भी सकते यहां से हम डिसीजन नहीं ले ले इस्टेंडर डेवीशन भी निकाला अब लें इस्टेंडर डेवीशन कितना कितना आयत था 4450 4450 3795 अब दोनों को देखकर बताओ रिस्क यह है रिटन और यह है रिस्क इन दोनों को देखकर बताईए कि कौन सा प्रोजेक्ट करना चाहिए ए या बी आंसर है řिस्क भी कम है और श्लड़न तो हमको 2900 में ले रहा पर क्या वो पूछ रहा है कि कौन सा प्रोजेक्ट करना चाहिए या जी आंसर बी आयाएगा बेलकुल सही है क्या पूछा जा रहा है कि कौन सा प्रोजेक्ट करना है ये सर पॉंइं नमबब फोर में पूछ रहा है पॉंइंट नमबर पोर में हम बाद में करेंगे पहले क्या माँग रहा है कंप्यूट दा प्रॉपीटिबिलिटी इंडेक्स उप इस पी आ ही निकल लेते भी बात करेंगे पोंट नमबर ठींग लिए पॉइंट नमबर त्री कैलकुलेशन ओफ पी आई हाँ जी मूचल एक्सक्लिजिव मानकर ही करेंगे हम लोग का फिर बी क्यों बी इसलिए क्योंकि कमाई इसमें भी 9000 की हो रही है इसमें भी 9000 की हो रही है पर 9000 पक्का नहीं मिलेगा कम ज्यादा हो सकता है 4450 से पर यहां डेविएशन फिर 3795 कम रिसक है उतने ही रिटन में कम रिसक है इसलिए प्रोजेक्ट भी करेंगे ठीक है अला कि हम को एफिशेंट और वारेशन भी निकालेंगे इसकोशन में सबसे पहले क्या मांगा क्याकूलेशन पाइज पी आई का फार्मला किसी को पता है क्या कि पार्मला पी वी सी यो divided by PVCI ऐसा कुछ formula हो इश्या का कहना नहीं सर गलत है PVCI divis sorry formula मैंने गलत बोल दिया था PVCI divided by PVCO चलो निकाले यह a b एकस बार डिवाइड़ बाइड़ परफलक साथ चेंज करोगे फौरॉरॉला। इस्टेंदर डावीशन वह कईफीशेंट अच्छा अच्छा इसकी बात करगा किकि व advice एप्षिएट वहद्रेशन वह मैं बात करूँ आप से सबसे पहले P V C I A E or P V To P V C I कुतना है P VCO P VCO मतलब कितना पैसा लग रहा है करो कोश्चOn में कहीने कहीं लिखा होगा कोश्च में Pr exemplo में कितना पैसा लग रहा 36,000 36,000 PVCI कितना and 30,000 PVCI कितना PVCI बच्चे बहुत समझदार है वो बलता है सर एक चीज हम आपको बता रहा है और मालों उन्होंने बता दिया कि नीचे 30,000 आएगा वाव अंसर आएगा NPV का पॉर्मूला है PVCI माइनस PVCO NPV हमने निकाला है 9,000 हमको यह नहीं मालूम लेकिन PVCO मालूम है 36,000 तो पकका पकका निकली जाएगा यस तो यहाँ जाएगा 36,000 प्लस 9,000 और यहाँ जाएगा 30,000 प्लस 9,000 तो 36,000 प्लस 9,000 इवाँ जाएगा 36,000 1.25 39,000 इवाँ जाएगा 30,000 1.30 36,000 अची हो गया है सब लोगों कहां लाश्क पॉइंट कर रहा है विच प्रोजेक्ट आपके सबसे कौन सा प्रोजेक्ट सलेक्ट करना चाहिए विच प्रोजेक्ट दोनों में से कौन सा और रिजन भी बताना बढ़ेगा A या B आंसर आपका आचुका है B कैसे बता रहे हैं सर रिटन सेम है रिस्क कम है लेकिन ICAI हमेशा जब भी पूछा जाएगा वो कोएफिशेंट आफ वेरिशन निकालता है आज बी सही है आप लोगों का सबका आंसर 20 अहीं वो दिखरा देखते ही समझ में आ रहा है लेकिन ICAI को एफिशेंट आफ वेरिशन निकालता है तो हम भी निकालेंगी तो लिखोगे कैलकुलेशन ओफ पॉइंट नमबर फोर वो एफिशेंट और वेरिशन और CV का पॉर्मूला था इस्टेंडर डेविशन डिवाइड बाई एक्स बार सबसे पहले प्रोजेक्ट एक का इस्टेंडर डेविशन है पॉर पॉर पाइव जीरो डिवाइड बाई 9000 यह इसलिए करवा रहा हूं क्योंकि इंस्टिट्यूट ने किया है और प्रोजेक्ट बी का है 3795 डिवाइड बाई 9000 जीरो पॉइंट पॉर नाइट पो जीरो पॉइंट पॉर टू टू और निशीता शही है लो इस्टेंडर डेविशन हाई पी आई बिल वस नहीं है लेकिन ICAI जो आंसर दिया है वो CV के बेसिस भी दिया है हम भी CV निकाल लिया करें बस लिख देते हैं सिंस CV और बसलंडर खार रहे हैं less risky hence project B should be accepted कि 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 लास ओवर करें लिख लिया है तो कुछ पाते करके होमवग दे दू होमवग आज दिया नहीं हूं सब्सक्राइब होमवग दे दों तो फिर हम लोग क्लास ओवर कर लें आज की क्लास में क्या सीखा कुछ नहीं जो बेसिक्स में करवाया था वही चीज करवाई हूं आपको एक्सपेक्टर रिटान इस्टेंडर्ड एवीशन को एफिशेट वेरीशन निकाना सिखा अब सुना यहां से एक सिंपल सी बात करवा रहा हूं सिंपल सी इंस्ट्यूट ना करता क्या है हमको जो इस्टेंडर्ड एवीशन निकालना होता है हमको जो एंड निकालना होता है हम लोग सी वी के बेसिस पर ठीक है बाकी और बहुत सारी बाते अभी कोशन्स आने हैं जब कोशन्स बहुत आरे आने हैं तो धीरे धीरे बात करेंगे फिक दो अभी मैं पहले यहां की बात कर लूँ क्यों कि मुझे कुछ समझाना है बस वैसे तो होना क्या चाहिए सुना दियान से मेरी बात MPV होना चाहिए और MPV के हिसाब से हमको जो deviation निकालना जो risk निकालना वह MPV के हिसाब से निकालना है ICOI MPV की जगह cash flow दे देता है और बोलता बता हो expected cash flow क्या होगा standard deviation of cash flow कर कोई काम कर नहीं हो काम नहीं आने वाला actual में MPV के हिसाब से ही होना चाहिए पर ठीक है अगर cash flow दे दिया है मालो यहां cash flow दे दिया MPV के जगह cash flow दे दिया और पूछ रहा expected cash flow निकालना और standard deviation of cash flow निकालना अराम से निकल सकता है बहुत ज़्यादा मुस्किल तो है नहीं है हाँ कोश्चन नमबर 14 है आपके लिए कोश्चन नमबर 14 होमवक याद रखना cash flow सब्द लिखा है कोई फर्क नहीं पढ़ता cash flow लिखा है और आपसे variance मांग रहा standard deviation मांग रहा coefficient of variation मांग रहा है कोश्चन नमबर 14 होमवक है और जिनके पास बुक नहीं है वो टी वाई के फोर में चेक कर सकता है अभी तो कहानी स्टार्ट हुए कोश्चन नमबर 17 क्या मांग रहा सर सिर्फ expected NPV मांग रहा है इसमें standard deviation भी नहीं मांग रहा है कोई है जो expected NPV निकाल सकता है यह cash flow दिया सरी cash flow कब का है तुना द्यान से discounting rate है और सब A और B कितने साल का project है एक ही साल का project है कि अधर टी वाई के पूर है क्या actual टेश्ट यूर नॉलिस जो आपका study mat है उसमें practical questions दिखा टेश्ट यूर नॉलिस और उसमें question number four तुसर question number 17 homework है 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 अब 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 चलो चोड़ो यह ने दे रहा हूं थोड़ा simple वाला question दो बिल्कुल simple वाला question अब आप खुद बोलो कि होगा कि नहीं होगा एक बढ़ पढ़ लिजी question को अगर नहीं होगा तो मैं यहां कल करवाने वाला हूं एक बढ़ लिजी question को चोड़ी अब वेरेंस दिया है वेरेंस से निकालना और इस्टेंडर इशन निकालना है अगर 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 यह कोश्य वी कितना टाइम लगेगा आपको इसमें सिर्फ कोईफिशेंट वाइडियेशन मांगा सिर्फ कोईफिशेंट वाइडियेशन थी फ़्यक्त जांनेे अगर इंते आपट एक है यह अगर सिर्फ कोश्य नंबर ट्वेंटी व्र्क तोर्य नाइंटीन वाइड तो कोश्य नंबर इन नाइंटीन होमवर्क इन वाइडव कोश्य identific बच्चुगा एक कहना है कि सर आज के लिए इतना ही है आभी नहीं बढ़ा रहा हूं हाँ कि cash flow में और NPV में अंतर क्या है यह बताईए यह जब हम कल discuss करेंगे ना तो मैं आपको बताऊंगा अभी तो कुछ नहीं है कि cash flow में वह standard deviation मांगता है जिसका कोई लॉजिक नहीं कल detail में करूंगा एक्चुल में NPV निकालना चाहिए और NPV में कितना deviation है यह मांगना चाहिए इस matter पर कल discuss करेंगे cash flow अलग होता है NPV अलग होता है अधिक है जी class over कर रहा हूं है homework पक्का कर लोगे जरूरी और सर कोश्चन कहां से जो आप ही के study materials से आप ही के study अप नहीं है इससे ज्यादा मैं homework आपको नहीं दूगा मैं भी जानता हूं ऑफिस जाना होता है अच्छा बस इतना ही homework 14 17 18 19 20 18 नहीं है 18 नहीं है तो नाइट आप homework कीजिए मैं अपना काम करता हूं थैंक्यू सो मच बाइबाए तल पढ़ेंगे और ज्यादा डिटिल में इसमें अभी यह तो बेसिक चीजे जो सी इंटर में कल फोड़ा फाइनल वाला वोग ठीक है थैंक्यू